नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Indian technical institute पर। और दोस्तों, आप सभी के लिए जो है कल जो एग्ज़ाम हुआ है उसके अंदर जो पूछे गए क्वेश्चन है वो आपके लिए लेके आए हैं। तो अगर आपका एग्ज़ाम भी कल हो चुका है तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और जो है आप चेक कीजिए कि आपके कितने क्वेश्चन जो है सही हो रहे हैं दोस्तों, क्योंकि अगर आपको लगता है कि आपकी बैक आ सकती है तो अभी से आप सेकेंड ईयर की अपनी जो तैयारी है वो फिर से शुरू कर सकें। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूं कि कल जो एग्ज़ाम हुआ था उसके अंदर आपके कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे और आपको जो है क्या-क्या उसके जो है आंसर करने थे। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, देखते हैं कि आज का जो पहला क्वेश्चन है वो आपके लिए क्या रहने वाला है। तो पहले क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया कौन सा बल सीधे सतहों से संपर्क के बीच सामान्य प्रतिक्रिया के लिए अनुपातिक है। कौन सा बल सीधे सतहों से संपर्क के बीच सामान्य प्रतिक्रिया के लिए अनुपातिक है? कर्षण बल है, धक्का बल है, या फिर जो है घर्षण बल है, या मित्र देशों का शक्ति बल है। तो देखिए दोस्तों, इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा फ्रिक्शन फोर्स जो है, यानी कि घर्षण बल जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। जिन बच्चों ने यहाँ पर घर्षण बल किया था उनका ये क्वेश्चन बिल्कुल सही रहा होगा दोस्तों। अब देखिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया था कि यदि वाहन सड़कों पर चलने में सक्षम है तो पहिए और सड़कों के बीच निम्न में से कौन सा कार्य करता है। यानी कि जो अगर आपका जो कोई भी वाहन है वो आपका सड़क पे चलने के लिए सक्षम है तो सड़क और जो उसका पहिया है उसके बीच में कौन सी चीज़ काम करेगी? तो टकराव काम करेगा, जंग काम करेगा, कटाव काम करेगा या प्रस्ताव काम करेगा। तो फ्रिक्शन जो है वो फ्रिक्शन काम करता है दोस्तों इसके अंदर पहिए और सड़क के बीच में दोस्तों। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया था कि यदि कर्षण कोण क्यू है तो घर्षण का गुणांक क्या है। यानी कि घर्षण कोण अगर क्यू है तो उसका घर्षण गुणांक क्या होगा? साइन फाई होगा, कोस फाई होगा, टेन फाई होगा या कोट फाई होगा। तो यहाँ पर टेन फाई जो है दोस्तों वो इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। टेन फाई जिन बच्चों ने किया था उनका ये क्वेश्चन बिल्कुल सही रहा होगा दोस्तों। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है स्नेहक का उद्देश्य क्या है, यानी कि लुब्रिकेशन जो है उसका क्या उद्देश्य है ये आपसे पूछा गया है। तो दबाव बढ़ाने के लिए यूज होता है, घर्षण बढ़ाने के लिए यूज होता है, घर्षण को कम करने के लिए यूज होता है या दबाव को कम करने के लिए यूज होता है। तो जो लुब्रिकेशन होता है दोस्तों वो आपका यहाँ पर घर्षण को कम करने के लिए, यानी कि मुलायमता जो है वो किस लिए यूज़ की जाती है, ताकि घर्षण कम हो, हो सके और जो है आपकी कोई भी मशीन है वो प्रॉपर तरीके से काम कर सके, उसके लिए यूज़ होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया था कि अपने आधार से एक सही वर्ताकार शंकु के गुरुत्व का केंद्र क्या होगा? तो एच बटे में टू होगा, एच बटे में थ्री होगा, एच बटे में फाइव होगा या एच बटे में फोर होगा। तो यहाँ पर जो आपका इसका राइट आंसर रहेगा वो रहेगा एच बटे में फोर, यानी कि हाइट बटे में फोर इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर देखिए आपसे पूछा गया था निम्न में से कौन सा ज्यामितीय आकृति का गुरुत्वाकर्षण केंद्र इसके आधार से स्थित है, इसकी ऊंचाई एक बटा तीन है। तो त्रिभुज जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा, यानी कि आपको जो ट्रायंगल दिया था वो इसका राइट आंसर था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया था, इस तरीके का एक डायग्राम दिया था जिसके अंदर पूछा था कि टी अनुभाग में गुरुत्वाकर्षण का केंद्र कहाँ है, यानी कि टी अनुभाग में गुरुत्वाकर्षण का केंद्र कहाँ है ये आपसे पूछा था दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा छः पॉइंट छः पाँच सेमी जो है उसके ऊपर आपका गुरुत्वाकर्षण केंद्र रहेगा इसका। तो जिन बच्चों ने यहाँ पर बी किया था उनका ये क्वेश्चन बिल्कुल सही रहा होगा दोस्तों। और नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि वृत्त के क्षेत्रफल के लिए कौन सा सूत्र उपयुक्त है जिसका व्यास डी है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए गए थे पाई डी स्क्वायर बटे में चार है, पाई आर है, टू पाई आर है या फिर जो है पाई डी है। तो यहाँ पर पाई डी स्क्वायर बटे में चार जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों। आपका वृत्त जो होता है उसका क्षेत्रफल के लिए जो है सूत्र यूज किया जाता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है कौन सा बल रिवेट पर कार्य करता है, कौन सा बल रिवेट पर कार्य करता है, तनाव बल करता है, संपीड़न बल करता है, कर्तन बल करता है, झुकाव बल करता है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा आपका कर्तन बल, शेयर फोर्स जो है वो आपका इसका राइट आंसर रहेगा। तो यहाँ पर इसका सी आंसर जिन बच्चों ने किया था उनका ये क्वेश्चन बिल्कुल सही रहा होगा दोस्तों। और दोस्तों इस तरीके का एक डायग्राम देके और पूछा जाता है कि चित्र में बिंदु सी क्या दर्शाता है, चित्र में बिंदु सी क्या दर्शा रहा है। यहाँ पे जो डायग्राम के अंदर आपको अलग अलग पॉइंट दे रखे हैं उसमें सी पॉइंट क्या दिखा रहा है। तो यहाँ पर प्रत्यास्था सीमा दिखा रहा है, पराभाव बिंदु दिखा रहा है, चरम लोड दिखा रहा है या टूटना दिखा रहा है। तो यहाँ पर आपका जो है पराभाव बिंदु जो है वो दिखा रहा है दोस्तों, जो सी पॉइंट है वो दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर क्या रहेगा, तो जिन बच्चों ने ए किया था उनका ये क्वेश्चन बिल्कुल सही रहा होगा दोस्तों। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया था कि उच्चतम लोड से मूल अनुप्रस्थ क्षेत्रफल का अनुपात क्या कहलाता है। उच्चतम लोड से मूल अनुप्रस्थ क्षेत्रफल का अनुपात क्या कहलाता है, सुरक्षा गुणांक कहलाता है, पराभाव बिंदु कहलाता है, उच्चतम बिंदु कहलाता है, यंग मापांक कहलाता है। तो इसका जो राइट रहेगा दोस्तों उच्चतम बिंदु जो है अल्टीमेट स्ट्रेस जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। जिन बच्चों ने उच्चतम बिंदु किया था उनका ये क्वेश्चन बिल्कुल सही रहा होगा दोस्तों। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया था कि ऊष्मा उपचार प्रतिक्रिया का क्या नाम है जहाँ धातु को गर्म किया जाता है और पानी या तेल से बुझाया जाता है? तो हार्डनिंग है, नॉर्मलाइजिंग है और टेम्परिंग है, एनीलिंग है, टेम्परिंग है। तो हार्डनिंग जो है वो इसका राइट आंसर है दोस्तों, हार्डनिंग जो है वो उसको कहा जाता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है बटा क्या है? बटा क्या है? विक्रय मूल्य लागत मूल्य से कम है, विक्रय मूल्य लागत मूल्य से अधिक है, किसी उत्पाद के विक्रय मूल्य में दी जाने वाली छूट को कहते हैं बट्टा, या फिर विक्रय मूल्य प्लस बट्टा जो है इसका राइट आंसर है। तो विक्रय मूल्य के अंदर जो दी जाने वाली जो छूट है दोस्तों उसको अपने क्या कहते हैं? बटा कहते हैं। तो इसका जो राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? सी रहेगा। सी जिन बच्चों ने किया उनका ये क्वेश्चन बिल्कुल सही रहा होगा दोस्तों। प्रॉफिट एंड लॉस जो है उस स्टेटमेंट को किसके द्वारा शो करते हैं? तो प्रॉफिट एंड लॉस को जो है दोस्तों वो अपना इसके द्वारा पी को आप पी और एल के द्वारा इसके द्वारा शो करते हैं, यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस के द्वारा आप शो करते हैं दोस्तों। अब देखिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया था कि सामग्री, ब्रांड का नाम, गुणवत्ता का ग्रेड, करंट और वोल्टेज आदि के रेटिंग के विवरण के लिए किस शब्द का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों सामग्री का विनिर्देशन यानी कि स्पेसिफिकेशन ऑफ मटेरियल जो है उसका यूज़ किया जाता है। इसके लिए आपका जो है कोई भी नाम है ब्रांड का या फिर गुणवत्ता है या फिर रेटिंग वगैरह देनी है तो उसके लिए आपका कौन सी चीज़ का स्पेसिफिकेशन जिसको बोलते हैं या माप जिसको बोलते हैं उसका यूज़ किया जाता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि ऊष्मा उपचार प्रक्रिया का क्या नाम है? ऊष्मा उपचार प्रक्रिया का क्या नाम है जहां धातु को गर्म किया जाता है और पानी या तेल से बुझाया जाता है? तो ऊष्मा उपचार प्रतिक्रिया का क्या नाम होगा जिसके अंदर धातु को गर्म करके और पानी या तेल से बुझाते हैं? तो हार्डनिंग है, नॉर्मलाइजिंग या टेम्परिंग है, एनीलिंग टेम्परिंग है। तो हार्डनिंग के अंदर जो है दोस्तों पहले गर्म करते हैं उसके बाद में पानी या तेल से बुझाते हैं दोस्तों। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि आकलन की लागत कौन तैयार करता है? आकलन की लागत कौन तैयार करता है? ऑपरेटर करता है, गुणवत्ता निरीक्षक करता है, अनुमानक करता है या ड्राफ्ट्समैन करता है? तो अनुमानक जो होता है वो आपका आंकलन की लागत को जो है दोस्तों तय करता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि साढ़े तीन कोर केबल के लिए कंडक्टर अंडरग्राउंड केबल का न्यूनतम स्वीकार्य क्षेत्र क्या है? पच्चीस स्क्वायर एम एम है या पचास स्क्वायर एम एम है या फिर पाँच स्क्वायर एम एम है या सौ स्क्वायर एम एम है। तो पचास स्क्वायर एम एम जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा अंडरग्राउंड केबल के लिए न्यूनतम स्वीकार्य माप जो है दोस्तों। और नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि कार्यों के विस्तृत विनिर्देशन का वर्णन करता है। कार्यों के विस्तृत विनिर्देशन का वर्णन करता है गुणवत्ता की मात्रा, कारीगर, निष्पादन की विधि, रंग।
दर, परिवहन, ऊपरी व्यय, रख रखाव, स्टॉक लागत। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा कि आपका जो गुणवत्ता है, गुणवत्ता है, मात्रा है, कारीगरी है या फिर निष्पादन की विधि जो है, वो सारी की सारी जो चीज़ है वो आपका विनिर्देशन के लिए काम करता है दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर क्या रहेगा, ए ऑप्शन जिन बच्चों ने किया था उनका ये क्वेश्चन बिल्कुल सही रहा होगा दोस्तों। और नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि 132 केवी लाइनों के लिए, 132 केवी लाइनों के लिए किस केबल का उपयोग किया जाता है? तो उच्च तनाव केबल, सुपर तनाव केबल, अतिरिक्त उच्च तनाव केबल या अतिरिक्त सुपर तनाव। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा जो है एक्स्ट्रा सुपर वोल्टेज केबल जो होती है वो 132 केवी से ऊपर की तार के लिए यूज की जाती है, क्योंकि वहाँ पे आपको पता है वोल्टेज का मान बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए वहाँ पे एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज के लिए जो तारें यूज होती है वो अति सुपर वोल्टेज तनाव केबल यूज होती है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन अंदर आपसे पूछा गया था कि आपका जो है 3000 वर्ग फुट के घर के निर्माण की लागत क्या होगी यदि आपका जो है एक दिन की जो लागत है आपकी पर स्क्वायर फीट की जो लागत है वो आपकी 2000 रुपये है, सामग्री और जो श्रम है मेहनत वगैरह उसकी सारी की सारी मिला के। तो देखिए सिंपल सी बात है कि एक स्क्वायर फुट की जो है आपकी कीमत कितनी है, 2000 रुपये है, और आपको घर जो बनाना है वो कितने फुट का बनाना है, तो 3000 फुट का बनाना है। जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो अपने पास जो है वो आंसर आएगा यहाँ पर इतना, क्योंकि अब देखो तीन जीरो आपकी 2000 की आ गई और तीन जीरो तीन हज़ार की आ गई। तो यहाँ पर आपका जो है यहाँ पर ये जो ऑप्शन के अंदर कौन से के अंदर दिया हुआ है तो वो यहाँ पर आपको इसके अंदर दिया हुआ है। तो 60 लाख जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों, बी ऑप्शन के अंदर दिया हुआ है। जिन बच्चों ने बी ऑप्शन किया था उनका ये क्वेश्चन बिल्कुल सही रहा होगा दोस्तों। और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रही होगी और वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए, और अगर किसी भी तरह का डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट कीजिए। और चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की एजुकेशन से रिलेटेड और इंपॉर्टेंट वीडियोज़ इसी चैनल के ऊपर हम प्रोवाइड करवाते रहते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।